लोटस आयरुवेदा इंडिया में आपका स्वागत है मैं हूं उत्पल चौद्रिय आज हम बात करेंगे डायबेटीज की डायबेटीज रोगी गर्मियों में ना करें इन फलूंका ज्यादा सेवन बढ़ सकता है आपका बिलेट सुगर तो कौन से फलूंका सेवन आपको ज्यादा नहीं करना है मैं आपको बता रहा हूं लेकिन उससे पहले आपसे बोलना चाहूंगा चैनल आपने अभी तक सब्क्राइब नहीं कि है तो चैनल को सब्क्राइब कर लें बेल आइकून की घंटे बजा दें जिससे हमारे आने वाले सब्सक्राइब करें और फेमली और फ्रेंड के साथ करें आज कल डाइबटीज एक आम बीमारी बन गई है एक कई बिमारियों को भी नियोता देती है डाइबटीज वाले लोगों में किड्नी लीवर हर्दरोग होने का जोकिम भी आधिक बना रहता है इसलिए जरूरी होता है बिलेट सुगर इस तर कंट्रोल में रखने के लिए अच्छी डाइट और लाइब स्टाइल को फालो करना जरूरी होता है गर्मियों में अनाज खाने की इच्छा कम होती है ऐसे में अधिक तर लोग फलों का सेवन ज्यादा करते हैं हालनकि डाइबटीज गर्मियों में ना करें इन फलों का ज्यादा सेवन तो पहला है तर्बूज अनि बाटर मेलर व सब से अधिक खाया जाने वाले फ़लो में अधिक तर लोगों को तर्बुज खाना बहर पसंद होता है इसमें पानी की मात्रा आधिक होती इसके साथ ही तरूज में चीनी भी होते है जो डायबीटीज रोगेओं में बिलेट सुगर का इस्तर बढ़ा सकती है इसलिए अगर आपको डाइबिटीज है तो गर्मियों में कम मात्रा में ही तर्बूज का सेबन करें तर्बूज शरीर को हाइडरेटेड रखता है इसे खाने से इसे खाने से पेट की गर्मी सांत होती है रेलेक्स फिल होता है अगर आप तर्बूज का सेबन करना चाहते हैं तो अपने डाइट से चीनी की मात्रा को कम करें सुगर का इस तर्बी कंट्रोल में रहेगा दूसरा है आम आम आदिक तर लोगों का पस्द निर्दा फल है गर्मियों में आम को कि खाना को पसंद किया जाता है कोई आमको फल के रूप में खाता है कोई मैंगो सेख बनाना शेख पीना पसंद करता है अक्सर लोग एक दिन में खाना खाने के बाद खूब आम खाते हैं लेकिन अगर आप डियाबेटीज रोगी हैं तो आम का सेवन अधिक मात्रा में करने से बचें आम में सुगर और काप्स अधिक होता है जो रक्त सुगर को बढ़ा देता है आम दिन में आप एक आम खा सकते हैं हालनकि आम ज्यादा खाने से आपको तकलीफ होगी एक खाएं लेकिन आपको ध्यान नगा है आपको आम रस नहीं खाना है कि आम रस जब बनता है तो आम का उसमें सुगर ज्यादा हो जाता है और डायक्ट अगर आम खाते हैं तो वो आप के लिए ठीक है लेकि आम रस और आम में काफी ज़्यादा अंतर है बनने के बाद काफी ज़्यादा मीठा हो जाता है इसलिए आम रस को अवाइट करें और अगर आपको खाना है तो एक दिन में एक आम आप खा सकते हैं तीसरा है केला केला सभी मौसम में मिलता है केले में भी चीनी और काप्स अधिक होता है इसलिए डायबेटीज रोगियों को ज्यादा मात्रा में केले का सेबन नहीं करना चाहिए केला डायबेटीज रोगियों में बिलेट सुगर के इस तर को अनेंतित कर सकता है चौता है अननास गर्मियों में शरीर में पानी की कमी को दूर करने के लिए अधिकतर लोग अननास का सेवन करते हैं अननास एक खटा मिठा फल है इसमें कार्बो हाइडरेटेड भी पाये जाते हैं आपको बता दें कि 100 ग्राम अननास में लगबख 13.1 ग्राम काप्स होता है अगर आप डियाबटेज लोगी हैं तो अधिक मत्रा में अननास का सेवन करने से बचें तो मैंने आपको फल बता हैं इनका आपको सेवन करना है तो थोड़ा ही करें दिन में एक बार करें मोर्निंग के बक्त करेंगे या आफ्टरून में करेंगे ठीक है रात में मत करें तो यह था हमारा आज का वीडियो आपको कशा लगा हमें जुरूर बताएं धन्यवाद